हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Truecaller को डिफ़ॉल्ट dialer से आप कैसे रिमूव कर सकते हैं। अगर आपने Truecaller को मेन dialer में सेट कर दिया है, अगर आप रिमूव करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए जानते हैं कि कैसे आप Truecaller को डिफ़ॉल्ट dialer से रिमूव कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा, तो इसे ओपन करना है, या फिर हो सकता है आपके फ़ोन में ऐप्स का ऑप्शन हो सिर्फ, या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन हो। तो जो भी आपके फ़ोन में ऑप्शन है, बस आपको ऐप्स मैनेजमेंट या ऐप्स का ऑप्शन ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सी ऑल पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में जितना भी ऐप होगा सभी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो नीचे आपको स्क्रॉल करके Truecaller यहाँ पे आपको फाइंड कर लेना है। अगर आपने बहुत सारे ऐप इंस्टॉल कर रखा है तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको Truecaller सर्च कर लेना है, तो यहाँ पे आपको Truecaller ऐप मिल जाएगा। तो Truecaller को यहाँ से ओपन करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको फ़ोन ऐप का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका Truecaller ऐप डिफ़ॉल्ट dialer में यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा। तो यहाँ से आपको अपने सिस्टम के dialer को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको फ़ोन का ऑप्शन दिख जाएगा, या फिर यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट्स एंड dialer का ऑप्शन दिखेगा। तो जो भी आपके सिस्टम का डिफ़ॉल्ट dialer है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो Truecaller डिफ़ॉल्ट dialer से रिमूव हो जाएगा। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपके पास है Redmi, MI या फिर Poco का कोई फ़ोन, उसमें अगर आप अपने Truecaller को डिफ़ॉल्ट dialer से रिमूव करना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज़रूर से उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।